नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर वार्तालाप करने वाले हैं। एक ऐसा विषय जिसका संबंध घर से, घर के हर व्यक्ति से हर दिन आता है। वह विषय है हमारा घर और घर का देवघर। घर का देवघर कैसा होना चाहिए, किस दिशा में होना चाहिए, उसकी ऊंचाई, उसका रंग, ऐसी कई चीज़ें हमारे शास्त्र में बताई गई है जो आज मैं आपको सीधी सरल भाषा में बताने वाली हूँ। इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखना ना भूलें। साथ ही यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो शेयर करें ताकि दूसरों तक पहुंच पाए। तो भगवान का घर कैसा होना चाहिए? अब मंदिर अलग होता है और घर का देवघर अलग होता है। मंदिर सभी के लिए होता है, देवघर अपना अपने लिए और अपने परिवार के लिए होता है। देवघर अर्थात अपने घर का देवघर या अपने मन का देवघर कहा जाए तो अधिक उचित होगा। जब हम कि घर किराए से लेते हैं, उसका निर्माण करते हैं या जहाँ कहीं भी हम रहने के लिए जाते हैं तो वह हमारा अपना घर होता है। जब हम उस घर में प्रवेश करते हैं तो उसमें संपूर्ण प्रवेश करते हैं, फिर चाहे वह घर छोटा हो या बड़ा हो। घर की हर चीज़ हमारे लिए महत्वपूर्ण होती है। यदि उस घर में आपको संपन्नता लानी है, आनंद लाना हो, तो घर के संबंधित विचारों की शुरुआत देवघर से करें। यदि आपका घर सिर्फ 10 बाय 10 फीट का हो तो वह 1000 घन फीट होता है। उसमें से कम से कम एक स्क्वायर फीट जगह हमारे देवघर के लिए रखनी चाहिए। थोड़ी ऊंचाई पर रखें, लेकिन उसे पूरे मन से रखें। आपका अत्यंत बड़ा बंगला है, उस बंगले की तुलना में जब हम विचार करते हैं तो उसमें छोटी सी जगह देवघर के लिए रखी जाती है। वह जगह देवघर के लिए अधिकार से रहने दे, क्योंकि वह जगह आपका आनंद बढ़ाने वाली होती है। उस जगह के दिशा का महत्व होता है, रंग का महत्व होता है, अन्य भी कुछ नियम उपनियम है। उस हर चीज़ का सीधा प्रभाव आप पर होता है। मनुष्य ईश्वर निर्मित प्राणी है। ईश्वर से यह संपूर्ण विश्व बना है। विश्व का हर प्राणी पंच महाभूत तत्वों से परिपूर्ण बना है। अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल और आकाश, यह पांच पंच महाभूत तत्व छोटी सी चींटी में भी होते हैं और बड़े हाथी में भी होते हैं। ईश्वर यह कभी नहीं कहता कि छोटी सी चींटी में मैं पांच पांच तत्व कहाँ से रखूं।
छोटी से छोटी चीज़ हो या बड़ी से बड़ी चीज़ हो, वहाँ पांच तत्व विराजमान होते हैं। हमारे शरीर में भी पांच तत्व होते हैं। उन पांचों तत्वों का संतुलन अर्थात आपके जीवन का संतुलन होता है। ईश्वर ने यह संतुलन आपको देकर भेजा है। वास्तु में भी वह निर्माण करने की कहीं न कहीं छूट दी है। यदि उसे उचित पद्धति से किया जाए तो आपके वास्तु का और आपके शरीर का संतुलन उचित रहकर जीवन समृद्ध बनता है। अब देवघर क्या होता है? तो देवघर अर्थात भावना संवेदना होता है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि देवघर अर्थात जल तत्व। अपने शरीर में सबसे अधिक जल तत्व का विभाग आता है। यह आज के आधुनिक विज्ञान ने माना है। इसीलिए जल तत्व सबसे महत्वपूर्ण विभाग माना जाता है। वह जब संतुलित होता है तब शरीर संतुलित रहता है। उसी पद्धति से वास्तु में जब देवघर संतुलित होता है तो वास्तु संतुलित रहती है। अर्थात यदि आपको वास्तु का विचार या अध्ययन करना है तो उसकी शुरुआत देवघर से करनी चाहिए। उसके बाद दरवाज़ा, उसके बाद किचन, बेडरूम, इन पर विचार करें, क्योंकि यह चीज़ें बाद में आती है। लेकिन सबसे पहले यदि कौन सी चीज़ पर विचार करना है तो वह देवघर है। अब देवघर कैसा होना चाहिए? तो छोटा भी चलेगा, बड़ा भी चलेगा, वह आपकी इच्छा पर निर्भर है, लेकिन उचित स्थान पर होना चाहिए, उचित पद्धति से उसे रखना चाहिए। अब यह प्रश्न उपस्थित होता है कि घर में देवघर का उचित स्थान कौन सा है? तो वह ईशान्य दिशा है। यदि ईशान्य में आप देवघर रख नहीं सकते तो उसे आप पूरब या उत्तर दिशा में रख सकते हैं, लेकिन यदि कोई समस्या ना हो तो ईशान्य दिशा में देवघर के लिए सबसे उचित मानी जाती है। उसके पीछे भी शास्त्रीय कारण है। वास्तव में सच कहा जाए तो हमारे धर्म में जो भी नियम बताए गए हैं उन सभी के पीछे शास्त्रीय कारण होता है। उन कारणों को हमें समझना पड़ेगा। यदि ईशान्य दिशा में देवघर हो तो पूरब दिशा की ओर आप बैठकर ईश्वर की पूजा आराधना करते हैं। पूरब सूर्य की दिशा है। सूर्य आत्मा कारक, ऊर्जा कारक माना जाता है, जिस कारण स्वाभाविक रूप से वह सभी चीज़ें आपको प्राप्त होती है। यदि आप उत्तर दिशा की ओर बैठकर पूजा करते हैं, धन प्राप्ति होती है। पूरब दिशा की ओर बैठने से विद्या प्राप्त होता है। अर्थात ईशान्य, पूरब और उत्तर ऐसी तीन विकल्प आपके पास है। वास्तु के पंच महाभूत तत्वों का जब हम अध्ययन करते हैं तब दक्षिण और पश्चिम में वजन होना चाहिए।
साथ ही पूरब और दक्षिण उत्तर दिशा हल्की होनी चाहिए, ऐसा नियम है। इसीलिए वहाँ जल तत्व का महत्व है, अर्थात इसके पीछे वैज्ञानिक शास्त्रीय कारण है। कभी-कभी क्या होता है कि हम वास्तु के हॉल की ईशान्य बाजू लेते हैं और हॉल के दीवार को ही लगकर वॉशरूम या टॉयलेट हो सकता है। यदि ऐसा हो तो ईशान्य कोपरे से थोड़ा सा दो फीट उत्तर या पूरब दिशा में जाना चाहिए। उस दीवार पर भी आप देवघर रख सकते हैं। साथ ही किचन के ईशान्य दिशा में भी आप देवघर बना सकते हैं। तो अब हमने ईशान्य दिशा का चयन किया, उसके लिए हॉल चलता है, दूसरे नंबर पर किचन चलता है, तीसरे नंबर पर यदि कुंवारे बच्चों का बेडरूम हो तो चल सकता है, लेकिन सामान्य रूप से बेडरूम में देवघर होना नहीं चाहिए। लेकिन क्रम के अनुसार हम इस प्रकार योजना बना सकते हैं। अब अगला विषय है कि देवघर की ऊंचाई कितनी हो। ऊंचाई निर्धारित करते समय हम पहले अपना विचार करते हैं, उसके बाद ईश्वर का विचार करते हैं। वास्तव में देखा जाए तो देवघर बनाते समय हर चीज़ में हम पहले अपना विचार करते हैं। सब कुछ पूरा होने के बाद मैं देवघर बनाऊंगा, मेरे लिए सरल हो, ऐसी ऊंचाई पर देवघर होना चाहिए। तो ठीक है, ऐसा भी चल सकता है, क्योंकि वहाँ पर श्रद्धा महत्वपूर्ण होती है। यदि आप नीचे नहीं बैठ सकते, खड़े होकर ही आपको पूजा करनी है, तो आप सरलता से अपनी ऊंचाई के अनुसार उसे रख सकते हैं। नीचे रखना हो तो सीधे ज़मीन पर ना रखें, क्योंकि वहाँ से हम चलते हैं, धूल उड़ती है, इसीलिए देवघर ज़मीन पर रखना नहीं चाहिए। आप बैठकर पूजा करने वाले हो तो सामान्य रूप से हृदय के लेवल पर देव आएंगे, इस पद्धति से देवघर की रचना करें। यदि आप खड़े होकर पूजा करते हो तो भी यह नियम लागू है। अब देवघर की दिशा निश्चित हो गई, स्थान सुनिश्चित हो गया, उसके बाद विषय आता है रंग का। तो देवघर के आजू बाजू में साफ सुथरा सफ़ेद, off white, pink, lemon yellow, इनमें से कोई भी शुभ रंग आप ले सकते हैं। देवघर सामान्य रूप से लकड़ी का होना चाहिए। यदि संभव ना हो तो अन्य विकल्पों का विचार करें। देवघर के ऊपर किसी भी प्रकार का सामान भूल कर भी ना रखें। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से इन अत्यंत छोटी छोटी चीज़ों का बड़ा बोझ ईश्वर पर आता है। यदि ईश्वर के सिर पर बोझ हो तो ईश्वर का ध्यान बोझ पर अधिक और आप पर कम होता है। आप स्वयं विचार करें कि यदि आपके सर पर कागज़ समान हल्की वस्तु रखी है तो आपका ध्यान उसी पर रहेगा।
वहाँ सहस्त्रधार चक्र भी होता है। तो ईश्वर के सिर पर किसी भी प्रकार की वस्तु ना रखे। देवघर में सबसे पहले लाल या पीले रंग का वस्त्र रखें, उस पर देवों की स्थापना करें। अब देवों के स्थापना के भी कुछ नियम हैं। देवघर की कोई भी मूर्ति चार से छः इंच से अधिक ऊंची नहीं चाहिए। शिवलिंग हो तो दो इंच से अधिक ना हो, ऐसे उसके नियम हैं। उन नियमों का भी पालन करना चाहिए। स्थापना करते समय सबसे पहले हम श्री गणेश जी की मूर्ति रख सकते हैं, उसके बाद गोपाल कृष्ण, उसके बाद आपकी कुलदेवी, कुल दैवत, शिवलिंग, जैसा मैंने पहले बताया कि छोटा होना चाहिए। दुर्गा माता की मूर्ति भी आप रख सकते हैं। यहाँ एक विभाग और है, सीधे सीधे भगवान विष्णु की मूर्ति ना रखें, क्योंकि आपने शिव मूर्ति रखी होती है तो विष्णु स्वरूप शालिग्राम को आप रख सकते हैं। कई लोगों को शालिग्राम पता नहीं होता, तो शालिग्राम यह छोटा सा पत्थर होता है जिस पर चक्र का निशान दिखाई देता है, उसे हम शालिग्राम कहते हैं। आप उसे रख सकते हैं। उसके बाद, इसके बाद दाएं हाथ को आपका दीपक होना चाहिए, तो बाएं हाथ को कलश, धूप जैसी चीज़ें चाहिए। अगरबत्ती का स्टैंड भी आप रख सकते हैं। देवघर में इसके अलावा क्या-क्या होना चाहिए, तो आचमन करने के लिए जल, चंदन, फूल, भोग, हल्दी कुमकुम, शंख, सफ़ेद या पीली कौड़ी, तांबे का सिक्का, चौकी या पाटला आप रख सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अत्यंत कम जगह लगती है। देवघर के नीचे आप छोटा सा कपबोर्ड कर सकते हैं, उसमें इन सभी चीज़ें रखी जाए तो पूजा करना आपके लिए सरल हो सकता है। यह सब देवघर में क्या होना चाहिए इस संदर्भ में हुआ। यह जितना महत्वपूर्ण है उससे भी अधिक महत्वपूर्ण है कि देवघर में क्या नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले वहाँ निर्माल्य नहीं चाहिए। पूजा के फूल सूखने से पहले निकाल लेने चाहिए। अगरबत्ती के खाली पाकिट वहाँ पर कतई नहीं होना चाहिए। टूटी हुई मूर्ति भी देवघर में नहीं चाहिए। यदि कोई मूर्ति टूट जाए तो मान ले कि अपने घर के सभी दोष ईश्वर ने स्वयं पर लिए हैं। उस मूर्ति को आपने पूरी श्रद्धा के साथ विसर्जन करें, ईश्वर का स्मरण कर उसी ईश्वर की दूसरी मूर्ति देवघर में स्थापन करें।
माचिस भी देवघर में कतई न रखें। प्रसाद का भोग चढ़ाने के बाद कुछ समय रुक कर उसे उठा ले। साथ ही जल के कलश को रखें, उसमें तुलसी पत्र डालें। पूजा होने के बाद उस कलश का जल ओम नमः शिवाय का जप करते हुए पूरे घर में छिड़का जाए तो उसके अत्यंत सकारात्मक परिणाम आपको प्राप्त होते हैं। संक्षेप में देवघर कैसा होना चाहिए तो वह ऐसा होना चाहिए कि पूजा करते समय आप पूरब या उत्तर दिशा में बैठ सके। उसमें और विस्तार से कहा जाए तो यदि आप विद्यार्थी हो तो नई चीज़ें का अध्ययन शुरू हो तो आपका मुंह पूरब दिशा में होना चाहिए। यदि आप घर के प्रमुख हो, आप नौकरी व्यवसाय करते हो तो आपका मुंह उत्तर दिशा में होना चाहिए। अर्थात यह सब अपने लिए होता है। सच कहा जाए तो ईश्वर को जगह की कोई आवश्यकता नहीं होती, उसके पास सब कुछ है। वास्तव में सब कुछ ईश्वर का ही है। यह देवघर आपने अपने लिए बनाया होता है। इसी पद्धति से यदि आप देवघर बनाते हैं तो अन्य कोई भी वास्तु के नियम ना पालने पर भी आपको शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। वास्तु के लगभग आधे प्रश्न देवघर से छूटते हैं। इस प्रकार हमारा घर और घर का देवघर यह विषय समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। अगले भाग में ज्योतिष की नवीनतम जानकारी के साथ हम अवश्य मिलेंगे। आप भी अपने सुझाव दे सकते हैं। यह जानकारी अच्छी लगे तो शेयर लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।